Hello everyone, you are watching food fitness and fun और मैं हूं डाइटिशियन मंजू मलिक। तो एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन जो मुझसे पूछा जाता है वो ये कि कौन सा ऐसा फूड है जो बेस्ट है जब हम बात करते हैं detoxification की और क्लिनजिंग की। वैसे हमारी बॉडी का खुद का एक बहुत ही पावरफुल detoxification प्रोसेस होता है, लेकिन क्योंकि हमारे आसपास इतने सारे टॉक्सिन्स मौजूद हैं, वो detoxification का प्रोसेस जो है वो उससे हैम्पर होता है, वो कमज़ोर हो जाता है। ऐसे में आज मैं आपसे डिस्कस करूंगी एक ऐसा फूड जो आपकी बॉडी के नेचुरल detoxification प्रोसेस को एनहांस कर सकता है। आयुर्वेद की बहुत सारी मेडिसिन्स में इस फूड का इस्तेमाल होता है। सेंचुरी से इंडिया के अंदर इस फूड को कंज्यूम किया जा रहा है। वेस्टर्न वर्ल्ड हमारे इस फूड को अभी सुपर फूड कहने लग गया है। This food is great for our gut, for our brain, for our muscles, यहाँ तक कि हमारे सेल और हमारे टिश्यू के लिए भी ये एक ग्रेट फूड रहने वाला है। एंशिएंट इंडिया में इस फूड को Liquid Gold कहा जाता था। I am sure अब तक आपने गेस कर लिया होगा कि मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ शुद्ध Desi Cow Ghee के बारे में। मैं इससे पहले भी कई बार इस चैनल पर Desi Cow Ghee के बेनिफिट्स के बारे में, इसके न्यूट्रिशन के बारे में बात कर चुकी हूँ, लेकिन आज का जो टॉपिक है वो ये कि किस तरह देसी काउ का घी आपको हेल्प कर सकता है आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने के लिए। तो आज के टाइम में our bodies are bombarded with chemicals. हमारे आसपास इतने सारे केमिकल्स अभी भी मौजूद हैं, जो प्लास्टिक हम यूज़ करते हैं, जो सोप्स एंड कॉस्मेटिक्स हम यूज़ करते हैं, जो डिटर्जेंट हम यूज़ करते हैं, they all are loaded with chemicals. So all these chemicals get accumulated over time. तो हमारी बॉडी के अंदर ये सारे धीरे-धीरे जमा होने लग जाते हैं। ये सारे जो टॉक्सिन्स हैं वो बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स की जड़ होते हैं, इंक्लूडिंग आवर इमोशनल हेल्थ। घी से क्लिंस करने से ना सिर्फ हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है वो स्ट्रेंथन होता है, बल्कि हमारी बॉडी का जो टॉक्सिक एग्जिट करने का पाथवे है वो भी इससे स्ट्रांग हो जाता है। तो आज मैं आपसे डिस्कस करूंगी 10 ऐसे फ़ायदे जिससे देसी काउ का घी आपको detoxification और cleansing में मदद कर सकता है। Number 1, desi ghee helps our body to use fat as a fuel. अगर आप उठने के बाद desi ghee को एज अ मेडिसिन अपनी बॉडी में इंजेस्ट करते हैं यानी कंज्यूम करते हैं, तो ये आपके बाइल फ्लो को ट्रिगर करता है। घी जो होता है वो आपकी गॉल ब्लेडर से बाइल को रिमूव करता है ताकि आपका लिवर नई बाइल बना सके और वो फैट को अच्छी तरह से फ्यूल की तरह इस्तेमाल कर सके। ये जो नई बाइल होती है ये एक स्क्रबर की तरह काम करती है आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। It has been shown that ghee cleanse can help you to remove up to 94% of toxic bile from your body. इसे ना सिर्फ कोलोन आपका क्लीन होता है, आपका गट Healthy होता है, बल्कि इससे आपका मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट होता है। Number 2, घी का जो ये detoxification का प्रोसेस होता है ये डीप टिश्यू से टॉक्सिन्स को रिमूव करने में हेल्पफुल होता है। desi ghee के अंदर ऐसी एबिलिटीज़ होती हैं कि वो आपके डीप टिश्यू के अंदर पेनिट्रेट कर सकता है। जब आप घी मॉर्निंग में कंज्यूम करते हैं तो फैट सॉल्युबल जो टॉक्सिन्स होते हैं वो इससे अटैच हो जाते हैं और आपकी बॉडी से रिमूव होते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं लिम्फोफिलिक मेडिकेटेड detoxification. एक स्टडी में you can see कि जिस ग्रुप ने इसे कंज्यूम किया उनके अंदर 48% कम एनवायरमेंटल पोल्यूटेंट्स जिसे PCBs कहा जाता है वो देखे गए और 58% उनके अंदर पेस्टिसाइड्स कम पाए गए। यानी नॉर्मल लोगों से जो उसी एनवायरनमेंट में रहते हैं, उसी तरह का खाना कंज्यूम करते हैं, उनके कंपैरेटिवली उनके अंदर टॉक्सिसिटी का लेवल काफ़ी रिड्यूस हो गया। Now I will show you a simple recipe कि किस तरह से मॉर्निंग में आप घी को कंज्यूम कर सकते हैं, इंजेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है one eighth teaspoon of turmeric यानी हल्दी, ये ऑर्गेनिक हल्दी है। साथ ही मैंने थोड़ी सी काली मिर्च ली है ताकि हल्दी का अब्जॉर्प्शन आपकी बॉडी के अंदर अच्छी तरह से हो। नमक मैंने यहाँ लिया है, लेकिन जो इस रेसिपी का प्राइम ingredient है वो है A2 काउ का desi ghee. तो ये शुद्ध desi ghee हम एक टीस्पून इस्तेमाल करेंगे और वार्म वाटर आपको लेना है। सारी चीज़ों को पहले मैंने ऐड कर दिया है एक ग्लास के अंदर और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा गुनगुना पानी और फिर इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। इस ड्रिंक को आपको कंज्यूम करना है एम्प्टी स्टमक और आप इसे 21 डेज तक कंज्यूम करेंगे इसके फ़ायदे को एंजॉय करने के लिए एंड विद इन अ वीक आपको इसके रिजल्ट्स जो हैं वो देखने को मिल जाएंगे। This is a magical process, लेकिन ये तभी आपके लिए यूज़फुल होगा जब बाकी दिन आप अच्छा खाएंगे और आप एक्टिव रहेंगे और थोड़ा कम फैट लेंगे बिकॉज आपने अपना जो एक अच्छा अमाउंट ऑफ फैट है वो मॉर्निंग में कंज्यूम कर लिया है। बट जस्ट आपको एक चीज़ से सावधानी बरतनी है कि काउ का घी आपको इस्तेमाल करना है और वो भी A2 काउ का desi ghee. तो मैं इससे पहले भी वीडियोस में आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग मुझसे पूछेंगे कि लिंक दीजिए आप कौन सा घी इस्तेमाल करते हैं। तो मैं कीटोफाई का A2 desi cow ghee इस्तेमाल करती हूँ। सो, क्या कारण है कि मैं A2 देसी काउ का घी ही इस्तेमाल करती हूँ? चलिए मैं छोटा सा आपको कंपैरिजन बताती हूँ कि नॉर्मल घी में और A2 देसी काउ का जो घी होता है उसमें क्या डिफरेंस है। बहुत सारे जो घी हैं मार्केट में, जो चीप घी अवेलेबल हैं वो बेसिकली हाइड्रोजनेटेड ऑयल होते हैं, वो desi ghee नहीं होते हैं and they are very bad for your health. तो A2 मीन्स कि ये जो घी है वो बना हुआ है।
देसी काव के घी से, यानी जो इंडिजिनस काव होती हैं, जो देसी काव की जो ब्रीड होती हैं, जैसे कि कंकरेज है, गिर है, थारपरकर है, रेड सिंधी काव है या फिर राठी काव है, ये सारी जो काव हैं वो देसी इंडिया की गायें हैं। तो हाइब्रिड गाय का घी नहीं होता है ये, नंबर वन। दूसरा, आपकी बॉडी से बहुत आसानी से डाइजेस्ट कर पाती है। इसका टेक्सचर जो होता है वो ग्रेनी होता है, काफ़ी बेटर होता है। It is very high in nutrition. Next is A two cow का घी बना होता है ट्रेडिशनल बिलोना मेथड से, जहां पर कर्ड को हैंड चर्न करके घी निकाला जाता है, तो ये बहुत ही प्योर होता है और न्यूट्रिशियस होता है। इस मेथड को इस्तेमाल करने से घी के सारे न्यूट्रिएंट्स प्रिजर्व रहते हैं और इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी बढ़ते हैं। एक और रीज़न जिसकी वजह से मैं इस घी को इस्तेमाल करती हूँ वो ये कि बहुत सारे जो घी मार्केट में अवेलेबल हैं वो टेट्रा पैक के अंदर, प्लास्टिक बैग्स के अंदर, प्लास्टिक बॉटल्स के अंदर पाए जाते हैं। तो जो घी स्टोर किया जाता है प्लास्टिक बैग्स के अंदर, टेट्रा पैक्स के अंदर, वो घी अच्छी क्वालिटी का हो ही नहीं सकता है, उसके अंदर टॉक्सिन्स मिल चुके होते हैं। इसीलिए हमेशा मैं ग्लास बॉटल के घी को इस्तेमाल करती हूँ, इससे इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और इसके जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो प्रिजर्व रहते हैं। नाउ अगर मैं कीटोफाई के A2 cow ghee को देखूँ तो ये सारे जो पैरामीटर्स है उस पर ये खरा उतरता है और यही रीज़न है कि मैं इसे अपनी डाइट में ऐड करती हूँ, specially when it comes to cleansing and detoxification. So मेरी तरह अगर आप भी अपनी डाइट में इसे ऐड करना चाहते हैं तो I will provide the link to Ketofy A two desi cow ghee in the description box. अगला जो रीज़न है देसी काउ घी को डाइट में ऐड करने का या फिर मॉर्निंग में उसे कंज्यूम करने का, वो है ये आपके गट माइक्रोबायोम को इम्प्रूव करता है, उसे Healthy बनाकर रखता है। घी के अंदर जो शॉर्ट चेन फैटी एसिड होते हैं वो प्राइमरीली होते हैं ब्यूट्रिक एसिड के फॉर्म में। ये ब्यूट्रिक एसिड आपके गट के अंदर जाके Healthy बैक्टीरिया की ग्रोथ को सपोर्ट करता है, specially in your large intestine. So आपके गट के अंदर जो Healthy बैक्टीरिया ऑलरेडी मौजूद हैं वो फाइबर को ब्रेक डाउन करके उसे ब्यूट्रिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन जब आप घी कंज्यूम करते हैं तो आपको नेचुरली ब्यूट्रिक एसिड मिलता है, इसीलिए ये आपके गट के ऑरा को Healthy रखने में, उसे मेंटेन करने में हेल्पफुल होता है। अगर आपके गट के अंदर ब्यूट्रिक एसिड कम है तो इससे आपकी कोलोन की लाइनिंग भी वीक हो जाती है और आपका गट का ऑरा भी खराब होता है। ब्यूट्रिक एसिड आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी सपोर्ट करता है ताकि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम न्यूट्रिएंट्स को अच्छी तरह से ऑब्जॉर्ब कर पाए और जो वेस्ट है उसे अच्छी तरह से एलिमिनेट कर पाए। नेक्स्ट is आपकी गट की इम्यूनिटी को भी सपोर्ट करता है घी। हमारा जो डाइजेस्टिव हेल्थ होती है वो आपकी ओवरऑल बॉडी की इम्यूनिटी के लिए 70% रिस्पॉन्सिबल होती है। एज I said कि ब्यूट्रिक एसिड आपकी गट की हेल्थ को सपोर्ट करता है, ऐसे में आपकी ओवरऑल बॉडी की इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है इससे। घी आपके लार्ज और आपके स्मॉल इंटेस्टाइन की हेल्थ को पूरी तरह से सपोर्ट करता है। घी एक नेचुरल मॉइस्चराइजर होता है जो आपके इंटेस्टाइन को लुब्रिकेट करके ड्राइनेस से उसे बचाता है और उसके अंदर बैड बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं होने देता है। घी के अंदर जो एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्सटेंस होता है वो होता है conjugated linoleic acid. A two cow ghee is one of the highest natural sources of conjugated linoleic acid. Research में पाया गया है कि 500 टाइम्स ज़्यादा जो ग्रास फेड काउ होती हैं उनके अंदर, उनके घी के अंदर ये पाया जाता है। और ये आपकी बोन्स की हेल्थ के लिए, ब्लड शुगर को मेंटेन करने के लिए, आपकी लिवर की फंक्शनिंग को बूस्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है। ये एक बहुत ही पावरफुल नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट की तरह रिस्पॉन्ड करता है आपकी बॉडी में। इतना ही नहीं, conjugated linoleic acid weight loss के लिए, आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने के लिए और स्ट्रेस को कम करने के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आपकी बॉडी क्रॉनिक स्ट्रेस के अंदर है और आप घी को कंज्यूम करते हैं तो आपकी ब्रेन को ये एनर्जी प्रोवाइड करता है। Do you know that most of our brain is just fat? तो ऐसे में अगर आप healthy source of fat consume करते हैं तो वो उसको फ्यूल प्रोवाइड करता है और आपकी ब्रेन हेल्थ इससे इम्प्रूव होती है, आपका मूड भी इससे इम्प्रूव होता है। घी जो होता है वो स्टेम सेल को भी प्रमोट करता है। स्टेम सेल्स वो होते हैं जो पुराने जो हमारे सेल्स डैमेज हो गए हैं उन्हें निकालने के लिए या उन्हें रिपेयर करने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपकी बॉडी के अंदर स्टेम सेल कम है तो आप जल्दी बूढ़े होने लग जाएंगे, आपका ब्रेन जल्दी बूढ़ा हो जाएगा। तो घी के अंदर ये पावर है कि ये स्टेम सेल्स को प्रमोट करता है। अगर आप घी को मॉर्निंग में इस तरह से कंज्यूम करते हैं तो पूरे दिन जो आप खाना खाते हैं, जो Healthy डाइट लेते हैं, उसके nutrients आपकी बॉडी अच्छी तरह से अब्जॉर्ब कर पाती है। So that's all for today. Again I would like to tell you कि अगर आप कीटोफाई का देसी A2 cow ghee purchase करना चाहते हैं तो you can find the link in the description box. तो thanks for watching, stay healthy, stay fit, stay active, and I will be back very soon. Until next time, you take care, bye bye.